देखिए, मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत करता हूं। मेरी पार्टी शिवसेना 370 कलम जो है जम्मू कश्मीर में, हमने भी जब ये पार्लियामेंट में बिल आया था, गृह मंत्री लेके आए थे, तो शिवसेना ने समर्थन किया था खुले दिल से, क्योंकि हमारी भी हमेशा मांग रही है कि हमारे देश में एक कानून, एक संविधान, हाँ, एक ही तिरंगा, सब कुछ एक है, ये देश एक है, तो किसी और स्टेट के लिए स्पेशल इस प्रकार से स्टेटस देने की जरूरत नहीं है। तो हमने ये स्वागत किया है, आज भी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है 370 के बारे में, हम फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट ने और एक बात कही है, सितंबर दो, 2024 तक जम्मू कश्मीर के चुनाव विधानसभा के करने चाहिए, करना ही पड़ेगा। उस फैसले का मैं स्वागत करता हूं। आप 370 हटाकर एक जमाना लौट गया, आप वहां चुनाव नहीं लेते, लोगों को अधिकार नहीं देते, तो कौन सा संविधान, कौन सा कानून से आप इस राज्य को चला रहे हो? पूरा अधिकार है वहां के लोगों को अपनी सरकार सुनने की। तो एक बहुत महत्वपूर्ण फैसला है। और अगर सरकार, मोदी और शाह जी की सरकार चुनाव अगर लेती है, मुझे मालूम नहीं क्या कर सकते ये लोग, तो एक गारंटी मोदी जी ने दी थी 2014 में, वो गारंटी थी जो हमारे कश्मीरी पंडित भाई है उनकी घर वापसी होगी, हम्म, वैली में घर वापसी होगी, आपकी गारंटी है मोदी जी की। मोदी जी पूरे देश में गारंटी देकर हर चुनाव में जाते हैं, गारंटी कार्ड लेकर। तो ये गारंटी का आप क्या करोगे? 2024 की जम्मू कश्मीर के चुनाव में हमारे कश्मीरी पंडितों की घर वापसी होगी, और सिर्फ घर वापसी नहीं, वो अपना मत देने का अधिकार भी प्राप्त करेंगे वहां, सिवाय वहां वोटिंग नहीं होगी। गारंटी मोदी जी को देनी पड़ेगी, नहीं तो आप पूरे देश को बताइए कि जब मैंने झूठ बोला था, मैंने जुमलेबाजी की थी कश्मीरी पंडितों के बारे में। अगर आप 2024 तक पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर इंडिया में ला सकते हो तो पर लाइए, वो भी आपकी गारंटी है। तो अखंड हिंदुस्तान का एक जो हमारा स्वप्न है वो साकार हो जाएगा। तो अखंड हिंदुस्तान, जम्मू कश्मीर में आप चुनाव लीजिए 2024 तक, आपकी गारंटी है। मैं मेरी बात नहीं कह रहा हूं, ये आपकी गारंटी है। आप सबको गारंटी कार्ड लेकर घूम रहे हो ना, तो ये आपकी गारंटी थी कश्मीरी पंडितों का घर वापसी होगा और पीओके आप कश्मीर को जोड़कर अखंड हिंदुस्तान बनाओगे, ये आपकी गारंटी थी। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ साथ मोदी जी आपका भी एक फैसला था, आपकी एक गारंटी थी, वो आप लेकर जनता के सामने आइए।